हाँ नमस्ते किसान भाइयों, मैं doctor Sunil F T M east. तो आज जो मैं दूसरा आपके टॉपिक लेके आया हूँ वो है feet and leg composite के बारे में। तो वो कैसे हम देखें और क्यों इम्पोर्टेंट है feet and leg composite. क्या होता है कि हमारी जो गाय है ज़्यादा दूध दे रही है, ज़्यादा बॉडी वेट है, तो कहीं ना कहीं feet and leg composite उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर उस गाय की जो है उसकी हूफ सही नहीं है, उसकी जो लेग है वो सिकल शेप ज़्यादा है, तो डेफिनेटली क्या होगा कि उस पूरे वजन को उसको संभालने के लिए उसको ज़्यादा उस पर प्रेशर पड़ेगा उस सिकल शेप टांग पे, और या फिर हूफ अगर उसका सही नहीं है, हूफ एंगल सही नहीं है, तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं वो हूफ पे ज़्यादा प्रेशर पड़ेगा और कहीं ना कहीं जो हमारी जो गाय है उसको लेमिनाइटिस होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अगर मैं यहाँ पे देखूँ एक परफेक्ट गाय जो है इसका आप देख पा रहे हैं पूरा का पूरा, और ऐसी गाय की टांग है ये इसने आगे कर रखी है तो वो हो गई सीधा सीधा। अगर गाय यहाँ से लेके इसकी टांग है और यहाँ तक आती है ऐसे करके गोल, वो यार सिकल शेप होगी। सिकल जिससे हम घास काटते हैं उसको सिकल बोलते हैं, तो ऐसे ऐसे करके तो वो सिकल होगी। अगर सीधी है तो वो सीधी टांग होनी चाहिए। जैसे इस गाय की टांग है बिल्कुल सीधी, और इसका हूफ एंगल की बात करूं तो हूफ एंगल भी 45 डिग्री है, परफेक्ट हूफ एंगल है इसका 45 डिग्री एंगल। इससे क्या होगा, अगर सीधी टांग है तो इसको कम वजन इसकी टांग के ऊपर पड़ेगा, डेफिनेटली क्या होगा फिर लेमिनाइटिस होने के चांसेस कम हो जाएंगे। और हूफ एंगल इसका 45 डिग्री से ज़्यादा है, 45 डिग्री से कम है, तो उससे क्या होगा कि कहीं ना कहीं उसके हूफ पे असर पड़ेगा और वो एक जगह से घिसना स्टार्ट कर देगा। सपोज करो उसका जो हूफ है वो पीछे है ऐसे ज़्यादा है तो वो आगे से ज़्यादा घिसेगा, अगर ऐसे ज़्यादा है तो पीछे से ज़्यादा घिसेगा, पीछे से ज़्यादा घिसेगा तो उससे क्या होगा डेफिनेटली वो पीछे से ज़्यादा घिसना स्टार्ट करेगा तो उसको गाय को बाहर फिर लेमिनाइटिस हो जाएगा, वो सही से खड़ी नहीं हो पाएगी, और अगर वो दूध भी ज़्यादा दे रही है तो उसका दूध भी कम हो जाएगा। इसलिए हम फ्यूचर में हमारी जो डॉटर्स आएँ उस पर यह भी फोकस होना चाहिए कि उसका हूफ एंड फीट स्कोर अच्छा होना चाहिए, जिससे क्या हो कि आने वाली बच्चियाँ इसमें ये प्रॉब्लम्स ना होती रहें, लेमिनाइटिस की प्रॉब्लम जो है वो बिल्कुल भी ना होती रहे। दूसरा, अगर हम फिट पीछे से उसका feet and leg score दिखाऊं तो आप देख पा रहे हैं इसका जो पीछे से टांगे जो हैं बिल्कुल दूर दूर हैं। जो इसका हॉक जॉइंट है, हॉक जॉइंट जो घुटने हैं, और घुटने मैं दिखाऊं, घुटने अंदर की तरफ नहीं आए हुए हैं, घुटने बिल्कुल स्ट्रेट हैं ऐसे करके। तो उससे यह होगा कि उसके आर्डर को, घुटने के बीच में आर्डर रहेगा तो घुटने के बीच में आर्डर रहेगा तो उसको इंजरी नहीं होती रहे। अगर घुटने के ऐसे करके उसके हॉक जॉइंट है तो घुटने अंदर की ओर हैं तो वो इंजरी करते रहेंगे कहीं ना कहीं थनों को, तो उससे भी पूरा का पूरा नुकसान होता रहेगा। इस चीज़ को कैसे हम देख सकते हैं, तो अगर आप साइड डायरेक्टरी रीड करते हैं तो साइड डायरेक्टरी के अंदर ही feet and leg composite आता है। तो feet and leg composite अगर पॉजिटिव की ओर है वो, तो आने वाली जो बच्चियों का जो है feet and leg composite अच्छा हो जाएगा और कहीं ना कहीं हमारे फ्यूचर की डॉटर अच्छी होंगी, उनमें लेमिनाइटिस चांसेस कम होंगे और अच्छा ही प्रोडक्शन हमें देती रहेंगी। धन्यवाद।